हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं इस विला के बारे में। हम आपसे फ्रेंड्स डिस्कस करने वाले हैं। ये हमारे पास विला का डिज़ाइन रहने वाला है, जो कि एक कोठी का डिज़ाइन रहे हैं, बहुत ही शानदार डिज़ाइन है। इसी के बारे में हम आपसे कंप्लीट आपसे डिस्कस करने वाले हैं। तो ये जो फ्रेंड्स डिज़ाइन है, यदि हम अपने इस डिज़ाइन के फ्रंट की बात करें तो ये हमारे पास इसका 46 फीट का इसका फ्रंट रहने वाला है, मींस कि 46 फीट का इसका ये फ्रंट रहेगा। और यदि हम इसके गहराई की बात करें, जो हमारे पास का कंस्ट्रक्शन एरिया है, ये हमारे पास का जो कंस्ट्रक्शन एरिया है, कंस्ट्रक्शन एरिया की बात करें तो 36 फीट का इसका मेन कंस्ट्रक्शन एरिया रहेगा यहाँ तक। ये हमारे पास जो वॉल रहेगी और ये हमारे पास इसका बैक साइड रहेगा। और इसका ये जो राइट साइड रहने वाला है, राइट साइड हमारे पास ये 41 फीट हमारे पास इसका राइट साइड रहने वाला है। तो कुछ इस तरीके से ये हमारे पास इसका मेन जो कंस्ट्रक्शन एरिया है वो रहेगा। बाकी जो प्लॉट है, प्लॉट थोड़ा बड़े साइज का है और उसी के अंदर ये हमारा डिज़ाइन रहने वाला है, उसी के अंदर ये हमारा कंस्ट्रक्शन होगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास एक लग्जरी विला का लुक हमने इसको दिया हुआ है, बहुत ही शानदार व्यू है। आप इसको देख सकते हैं। आप इसकी जो हमारी पैरापिट वॉल है, पैरापिट वॉल को अच्छे से विजुलाइज कर सकते हैं। बहुत ही शानदार हमने इसको लुक दिया हुआ है। इसमें हमारा मॉडर्न लुक भी है, साथ में हमारा मॉडलिंग वर्क भी हमने इसमें किया हुआ है। ये हमारे पास कुछ इस तरीके से रहने वाला है। ये हमारे पास का ममटी का व्यू रहेगा कुछ इस तरीके से, आप इसको देख सकते हैं। और ये हमारे पास का ये हमारा व्यू है। तो ये फ्रेंड हमारे पास का फ्रंट एलिवेशन है और ये रहने वाला है हमारे पास का थ्री डी में प्लान। ये हमारा थ्री डी में प्लान होगा। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारे घर की जो एंट्री है वो हमारी अपने इस बरामदे में एंट्री रहेगी। सबसे पहले एंट्री हमारी बरामदे में है। ये हमारा बरामदे का डिज़ाइन है और बरामदे से ही हमने घर के अंदर जाने के लिए यहाँ पर ये मेन डोर दिया हुआ है। ये हमारे घर का मेन डोर होगा और इसी मेन डोर से हम अपने घर के अंदर एंटर करेंगे। बरामदे में हमने यहाँ पर भी एक डोर दिया हुआ है। यहाँ से जाएंगे हम अपने गेस्ट रूम के अंदर, या फिर आप इसे बोल सकते हैं कि अपने ड्राइंग रूम के अंदर। ये हमारे पास अपना ड्राइंग रूम का डिज़ाइन रहेगा। ये हमारा ड्राइंग रूम है। ड्राइंग रूम में आप देखेंगे कि हमें दो विंडो मिलेंगी बड़े साइज़ की। ये हमारे पास इसमें दो विंडो रहेंगी, दोनों ही विंडो बड़े साइज़ की होंगी। दोनों विंडोज़ से हमारे अपने इस रूम का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो ये हमारे पास अपना ड्राइंग रूम का फ्रेंड्स हमारा डिज़ाइन रहेगा। ये हमारे पास अपना ड्राइंग रूम होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स हमारे पास रहने वाला है ये कॉमन टॉयलेट का डिज़ाइन। ये हमारा कॉमन टॉयलेट होगा और ये जो टॉयलेट है, इस टॉयलेट के लिए फैमिली का कोई भी मेंबर इस टॉयलेट को यूज कर सकता है, या फिर कोई भी गेस्ट वगैरह आता है तो गेस्ट वगैरह भी इस टॉयलेट को यूज कर सकता है। इसमें हमारे पास बाथिंग एरिया और टॉयलेट सीट दोनों को इसके अंदर हमने कंबाइंड रखा हुआ है। तो ये हमारे पास अपना टॉयलेट का डिज़ाइन रहेगा।
ये हमारे घर का मेन डोर है फ्रेंड्स। इस डोर से जैसे इसमें आगे बढ़ेंगे तो हमें यहाँ पर ये पूरा एक हॉल टाइप से मिलने वाला है। यहाँ पर हमारे पास एक बड़े साइज का हमारा हॉल रहेगा, जिसमें हमें यहाँ पर ये एट सीटर हमारे डाइनिंग टेबल का डिजाइन रहेगा। और यहाँ पर भी कुछ इस टाइप से ये हमारी अपनी फर्नीचर की यहाँ पर सिटिंग रहेगी। यहाँ पर हमारा फर्नीचर का हमारा सिटिंग का अरेंजमेंट रहेगा। फ्रंट में हमें यहाँ पर एक बेडरूम मिलेगा। ये फ्रेंड्स हमारा बेडरूम का डिजाइन है। इस बेडरूम में हमें दो विंडो मिलेंगी, तो दोनों विंडोज़ से हमारे अपने इस रूम का भी बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये हमारे पास अपना बेडरूम का डिजाइन रहेगा। बेडरूम के साथ हमारा अटैच टॉयलेट रहेगा। ये हमारा अटैच टॉयलेट है। ये जो टॉयलेट है इसमें हमारे पास ये बाथिंग एरिया और टॉयलेट सीट दोनों को इसमें हमने कंबाइंड रखा हुआ है। तो ये हमारे पास अपना अटैच रहेगा, जो कि हमारे पास ये बेडरूम के साथ हमारा ये अटैच रहने वाला है। यहाँ पर फ्रेंड्स हमारे पास रहने वाला है सेकंड बेडरूम का डिजाइन। ये हमारा सेकंड बेडरूम होगा और इस बेडरूम में भी हमें दो विंडोज़ मिलेंगी, तो दोनों विंडोज़ से हमारा इस बेडरूम का भी अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। बेडरूम के साथ फ्रेंड्स हमारे पास अटैच टॉयलेट रहने वाला है। इस वाले बेडरूम में भी हमारे पास एक अटैच टॉयलेट रहेगा और ये जो टॉयलेट है इसमें भी हमारे पास सिर्फ बाथिंग एरिया और टॉयलेट सीट दोनों को इसके अंदर भी हमने कंबाइंड रखा हुआ है। तो ये हमारे पास अपना अटैच टॉयलेट रहेगा, जो कि हमारे पास है इस वाले बेडरूम के साथ अटैच रहेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स हमारे पास मिलने वाला है फोर्थ रूम का डिजाइन, या फिर आप इसे बोल सकते हैं थर्ड बेडरूम का डिजाइन। और इस बेडरूम में भी हमें यहाँ पर एक बड़े साइज का विंडो मिलेगा, तो इस विंडो से ही हमारा अपने इस बेडरूम का भी बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये हमारे पास अपना बेडरूम का हमारे पास यहाँ पे डिजाइन रहने वाला है। इस कॉर्नर में फ्रेंड्स हमें मिलने वाला है किचन का डिजाइन। ये हमारे पास अपना किचन रहेगा। किचन के अंदर हमें दो विंडो मिलेंगी, तो दोनों विंडो से हमारे अपने इस किचन का भी वेंटिलेशन होता रहेगा। किचन के साथ हमारे पास रहने वाला है एक छोटा सा स्टोर रूम का डिजाइन। ये हमारे पास यहाँ पे स्टोर रूम का हमारा डिजाइन रहने वाला है। यहाँ पर फ्रेंड्स हमने ये स्टेयर्स को अप कराया हुआ है। यहाँ से जाएंगे हम अपने फर्स्ट फ्लोर पे। ये हमारे पास अपना स्टेयर्स का हमारा डिजाइन रहेगा और स्टेयर्स के जस्ट नीचे से ही हमने बाहर की तरफ से हमने यहाँ पे एक डोर दिया हुआ है। जैसा कि आप देखेंगे यहाँ पर हमारा ये डोर रहेगा और इस डोर से हम अपने घर के अंदर आना चाहें तो आ सकते हैं। ये हमारे पास एक इमरजेंसी डोर टाइप से हमने इसको रखा हुआ है। तो ये हमारे पास अपना थ्री डी में फ्रेंड्स प्लान है, जो कि आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। शानदार प्लान है, फोर रूम का प्लान है, जिसमें से तीन बेडरूम है, एक ड्राइंग रूम है। दो बेडरूम के साथ हमारे अटैच टॉयलेट है, एक हमारा कॉमन टॉयलेट है जिसको हमने ड्राइंग रूम के जस्ट पास में ही रखा हुआ है। ये हमारे पास अपना एक छोटा सा लिविंग एरिया और यहाँ पर हमारा एक बड़े साइज का डाइनिंग एरिया है। यहाँ पर हमारे पास स्टेयर्स का डिजाइन है और ये हमारा स्टोर रूम, साथ में हमारा ओपन किचन का हमारा ये डिजाइन रहेगा। तो ये हमारा अपना थ्री डी में प्लान है, जो कि आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और ये हमारे पास अपना एलिवेशन डिज़ाइन है फ्रेंड्स, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। बहुत ही अच्छा ये हमारा अपना एलिवेशन का ये फ्रेंड्स डिज़ाइन है, बहुत ही अच्छे से हमने इसको तैयार किया हुआ है। तो ये फ्रेंड्स हमारा जो डिज़ाइन है, डिज़ाइन आपको ये कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स फिलहाल की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लानिंग के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।